एक वीवर का कोशन है कि मैस या मैसिंग क्या है तो आयो फ्रैंड्स उनकी कन्फ्यूजन को खक्म करते हैं मैस या मैसिंग का इस्तमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो गरबर कर देना या कोई चीज खराब कर देना जैसे कई बार आप अपने डेडी लाइफ में इस तरह के स speech, यानि मैंने अपने भासर में दो लाइन गरवड कर दिया, या खराब कर दिया, यहाँ गरवड करने के लिए मैंने बोला मैस डे, क्योंकि मेरा sentence पाश्ट का है, जहाँ मैंने सकेंद फॉर्म का इस्तिमांग किया, अगर आपको कहना हो, तुम गरबड कर रहे हो या तुम खराब कर रहे हो तो इस sentence के लिए आप कहेंगे और अगर आपको कहना हो गरबड़ी के लिए मौफी चाहता हूं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे sorry for a mess यानि गरबड़ी के लिए मौफी चाहता हूँ अगर वे लोग स्टेज पर गरबड़ी करती हैं तो घबड़ाना नहीं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे if they mess on the stage don't panic यानि अगर वे लोग स्टेज पर गरबड़ी करती हैं तो घबड़ाना नहीं तो friends उमीद करता हूँ कि आपने इस बात को समझा कि mess का मतलब होता है गरबड़ कर देना और messing उसका कांटी निवस फॉर्म है यानि जब आपके sentence रहा रही में होगा तो आप mess के जगा पर messing का इस्दिमाल करते हैं जैसा कि मैंने किया हुआ है यहां मैं आपको बता दूँ कि miss के और भी कुछ मिनिंग होते हैं जैसे गवा देना, गंदा कर देना, या मैला कर देना या फिर भोज नाले, यानि वो जगा जहां से लोग अपना खाना लेते हैं आईए एक दू examples और देख लें अगर आपको कहना हो मैंने एक बड़ा मौका गवा दिया तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I missed a big time यानि मैंने एक बड़ा मौका गवा दिया यहां word miss का मतलब है गवा देना अगर आपको कहना हो वो अपना dress गंदा कर दिया तो इस sentence के लिए आप कहेंगे He missed his dress यानि वह अपना ड्रेस गंदा कर दिया यहां word missed का मतलब है गंदा कर देना अगर आपको कहना हो मैं भोज नाले जा रहा हूं तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I'm going to mess यानि मैं भोज नाले जा रहा हूं तो फ़रंस उमीद करता हूं कि अब आपको कोई confusion नहीं होगा और आप कमेंट बॉक्स में लेखे ताकि मैं चेक करके बता सकू कि आपने सई सीखा या घलत है फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा लेसंस के साथ तब तक के लिए